जय माँ शारदे। मैं संस आंचल सिंह आपको Sanskrit सब्जेक्ट पढ़ाने जा रही हूँ। सुभाषितानि का दूसरा पैराग्राफ। सुभाषितानि का अर्थ होता है मीठा और सुंदर वचन। साहित्य संगीत कलाविहीन साहित्य पशु पुच्छविषाहीन तृण न खादन्नपि जीवनमानः तद भाग्यधेयं परम पशूनाम। कहने का तात्पर्य हुआ कि मनुष्य और जानवर में पशु में क्या अंतर है। पशु घास खाता है और मनुष्य क्या करता है, घास नहीं खाता है। साहित्य एवं संगीत आदि अन्य कलाओं से रहित मनुष्य पूंछ और सींगों से रहित साक्षात पशु है। घास को न खाता हुआ वह जीवित रहता है तो पशु, पशुओं का बहुत बड़ा सौभाग्य है। क्या है, पशुओं का बहुत बड़ा स्वभाव है। अगर मनुष्य क्या करता, उसका चारा यानी घास को खाता तो क्या संभव था कि पशु को घास मिल पाता? नहीं, नहीं संभव था। तो ये बहुत, इसके लिए बहुत बड़ी सौभाग्य की बात है कि मनुष्य घास नहीं खाता। कहने का तात्पर्य हुआ, कवि कहते हैं कि यदि हम पशु तुल्य अपने मानव जीवन को सार्थक एवं सफल बनाना चाहते हैं तो हमें साहित्य यानी संगीत की कलाओं को सीखना चाहिए तथा संगीत कलाओं को सीखना चाहिए या प्रयास करना चाहिए। मानव और पशु में केवल इतना अंतर है, इसमें कहा गया कि मानव और पशु में सिर्फ इतना ही अंतर है जितना जैसे कि मनुष्य क्या करता है, घास नहीं खाता है और पशु क्या करता है, घास को खाता है। ठीक है, लेकिन मनुष्य को क्या करना चाहिए, उसे अपने साहित्य कलाओं को सीखने का लगातार प्रयत्न करना चाहिए। अब आते हैं हम आपका दूसरा पैराग्राफ। विहाय पौरुषम यो हिं देवमेवा लंबयते। विहाय पौरुषम यो हि दैवमेवा लंबयते। प्रसाद ही प्रसाद सिंहवत तस्य मुहूर्णम तिष्ठन्ति वायसा। इसका अर्थ होता है, इस श्लोक में हमें भाग्य से के सहारे न रहकर हमें क्या करना चाहिए, पुरुषार्थ करना चाहिए, परिश्रम करना चाहिए।
इसी की प्रेरणा दी गई है। अब आते हैं व्याख्या। निश्चय ही जो मनुष्य परिश्रम को छोड़कर भाग के सहारे जीता है या सहारा लेकर उसके सिर पर, तो महल के शेर भी, यानी महल में कहने का तात्पर्य हुआ कि महल बड़े बड़े आलीशान महल बना लेते हैं, उस पर क्या करते हैं, सिंह का चित्र यानी मूर्ति तैयार कर देते हैं, लेकिन उस पर कौन सा बसेरा करता है, तो वहाँ पे पक्षी बसेरा करते हैं। जैसे चिड़िया आकर वहाँ पे बैठती है और वो अपना बैठती है और कुछ समय के लिए फिर उड़ जाती है। भावार्थ या ये भावार्थ कभी कहने का तात्पर्य यह है कि हमें भाग्य के सहारे कोई भी चीज़ों को नहीं छोड़ना चाहिए, हमें परिश्रम करनी चाहिए, पुरुषार्थ करनी चाहिए। अन्यथा यानी परंतु अगर हम परिश्रम नहीं करते हैं तो हमें हर कदम पर अपमानित, अपमान महसूस होता है और अपमानित करने वाले इंसान इस दुनिया में बहुत सारे हैं। ठीक है, धन्यवाद।